Doubtnut पर करिए अपने सभी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी। राकेश यादव, आर एस अग्रवाल जैसे सभी इंपॉर्टेंट बुक सॉल्व पाइए, वो भी वीडियो सोल्यूशन के साथ। अगर आप इस तैयारी के बीच कहीं फंस जाते हैं या कोई डाउट है या कोई क्वेश्चन अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो बिल्कुल भी घबराइए मत। आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है, उसे क्रॉप करना है और सबमिट कर देना है। आपको कुछ ही सेकंड में उस क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन डाउटनट ऐप पर मिल जाएगा। तो अगर आप किसी भी क्वेश्चन में फंसे हुए हैं, कहीं आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है, तो डाउटनट ऐप यूज करिए। आज ही डाउनलोड कर लीजिए इस ऐप को, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Youtube पर आप एजुकेशनल वीडियोज़ कैसे बना सकते हैं। कुल छः तरीके दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो जितना भी तरीका हो सकता है, जैसे जैसे आप वीडियोस बना सकते हैं Youtube पर, आपको सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दूं मैं कुछ बेसिक चीज़ें। सबसे पहली चीज़ कि आपके पास एक माइक होना चाहिए। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, मेरा ये माइक है, मैंने इसको यहाँ पर लगा लिया है और इसका दूसरा हिस्सा मेरे मोबाइल में लगा हुआ है, इससे ये रिकॉर्डिंग हो रही है। अगर आपके पास माइक नहीं है तो आप चाहें तो अपना हेडफोन यूज कर सकते हैं, उसमें भी माइक होता है, आप उसका यूज कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप माइक यूज नहीं करेंगे, मोबाइल आपसे दूर रहेगा तो आवाज़ अच्छे से रिकॉर्ड नहीं होगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होता है एक वीडियो में, वो उसका ऑडियो ही होता है, स्पेशली एजुकेशनल वीडियोज़ में। तो आप तो आप जिस भी रूम में वीडियो बना रहे हैं, सारे उसके सभी खिड़की दरवाजे बंद होने चाहिए ताकि शांति रहे और अच्छे तरीके से वीडियो आपका बन सके। तो ये बेसिक चीज़ है जो आपको सभी तरह के वीडियोज़ में फॉलो करने हैं। सबसे पहला तरीका क्या है दोस्तों वीडियो बनाने का, वो आप यहाँ देख सकते हैं। आप मोबाइल को लगा दीजिए अपने ट्राइपॉड पर और एक पेज पर आप लिखते रहिए। जो भी चीज़ें आप लिखेंगे आपके मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्ड होता रहेगा और आप वो वीडियोज़ अपलोड कर सकते हैं। इस तरह का वीडियो मेनली आप मैथ्स जैसे सब्जेक्ट को पढ़ाने में यूज कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको बहुत सारा कैलकुलेशन करना होता है। तो जैसे जैसे आप लिखते जाएंगे मोबाइल में ऊपर आपका रिकॉर्ड होता रहेगा, उस वीडियो को एडिट करके अपलोड कर सकते हैं। अगर आपका सवाल ये है कि वीडियो एडिट कैसे होता है, तो दोस्तों इसके लिए मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है, स्पेशली एजुकेशनल वीडियोज़ कैसे एडिट होते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसको एक बार देख लीजिएगा, आप बिल्कुल क्लियरली समझ जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले सबके दिमाग में यही आता है आइडिया कि आप ट्राइपॉड लगाकर फिर मोबाइल से पेज पर नीचे लिखते रहेंगे, उसको रिकॉर्ड करते रहेंगे। ये आसान देखने में लगता है, ये उतना आसान है नहीं, क्योंकि जब आप इस मेथड से वीडियो बनाएंगे इसमें आपको बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। लाइटिंग का इशू आएगा, कभी लाइट कम हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी और साफ दिखेगा नहीं। तो मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि इस तरह से वीडियो बनाने में आपके पास बहुत अच्छा सेटअप होना चाहिए, ट्राईपॉड होना चाहिए। ट्राईपॉड नहीं, अगर आप हाथ से पकड़ते हैं या कहीं और इधर उधर फंसाते हैं तो फिर सही से रिकॉर्डिंग नहीं हो पाएगी। इससे बढ़िया ये सेकेंड वाला तरीका है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको कहीं कोई रिकॉर्डिंग नहीं करनी है, आपको डायरेक्टली अपने स्क्रीन पर जो भी चीज़ें लिखनी है आप अपने स्क्रीन पर लिखते रहिए मोबाइल के, और वो रिकॉर्ड होता रहेगा। प्ले स्टोर में बहुत सारे ऐप आते हैं जिसके थ्रू आप अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एजेड स्क्रीन रिकॉर्डर एक ऐप है जो काफ़ी बढ़िया है, आप इसे इंस्टॉल करके ट्राई कर सकते हैं। एक आप वाइट पेज सबसे पहले ले लीजिए अपने मोबाइल में, उसके बाद आप अपने स्क्रीन पर जो भी कुछ लिखेंगे वो रिकॉर्ड होता रहेगा। मैथमेटिक्स जैसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ये तरीका काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसमें थोड़ा आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अच्छे तरीके से उंगली से आप स्क्रीन पर लिखेंगे इसमें आपको अच्छा प्रैक्टिस होना चाहिए।
तो ये आप तरीका अपना सकते हैं। इस पर मैंने एक अलग से डिटेल्ड वीडियो भी बनाया है कि आप किस तरह से स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, वो भी इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप स्क्रीन पर लिखकर कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई बढ़िया टैबलेट है या महंगा फ़ोन है जिसमें एस पेन आता है, तो आप उस पेन से जब आप स्क्रीन पर लिखेंगे तो काफ़ी बढ़िया तरीके से रिकॉर्ड होगा। तो ये एक तरीका है जिससे आप मैथमेटिक्स या फिर एजुकेशनल वीडियोस सॉल्व करने वाले वीडियोस बना सकते हैं। तीसरा तरीका है दोस्तों कि आप पेज पर कुछ चीज़ों को लिख लीजिए। जैसे कि मान लीजिए आप जी के पढ़ा रहे हैं या हमारे चैनल पर जिस तरह से करंट अफेयर पढ़ा जाता है डेली सुबह छः बजे, तो आप जिस जो भी चीज़ें आप पढ़ानी है सबसे पहले आप एक ए फोर साइज़ पेपर लीजिए, बढ़िया से अच्छे तरीके से अच्छी राइटिंग में मोटे मोटे पेन से या फिर स्केच से आप लिख लीजिए चीज़ों को, ताकि वो क्लियरली विजिबल हो। पेज पर आप अच्छे तरीके से लिख लीजिए, उसको अपने मोबाइल से फ़ोटो खींच लीजिए और उस फोटो को आप अपने स्क्रीन पर लाकर उसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डिंग करिए और उसको अच्छे तरीके से समझा दीजिए। तो जिस तरह से हमारे चैनल पर करंट अफेयर आता है सेम यही तरीका होता है। पहले करंट अफेयर के पांच क्वेश्चन को एक पेज पर पहले लिख लिया जाता है, उसका फोटो खींच लेते हैं अच्छे तरीके से और फिर स्क्रीन रिकॉर्डर के थ्रू उसको रिकॉर्ड करते हैं। उसके बाद कुछ चीज़ों का अगर आप हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर स्क्रीन पर उसको हाईलाइट भी कर सकते हैं और चीज़ों को आप बड़े बेहतर तरीके से समझा सकते हैं। तीसरा तरीका ये है, आप इस तरीके से भी पढ़ा सकते हैं। तीसरा तरीका क्या है, वो तीसरे से ही मिलता जुलता है। चौथे में आपको क्या करना है कि आपको पेन से किसी पेज पर चीज़ों को नहीं लिखना है, बल्कि आपको खुद टाइप करना है। इसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा और आप क्या करिए, पूरी चीज़ों को जो भी आपको पढ़ाना है उसे टाइप कर लीजिए, चाहे आप उसे पी डी एफ फॉर्मेट में बनाकर रख लीजिए। इसमें थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है। मैंने इस तरह के वीडियोज़ बनाए हैं। तो इसमें आपको क्या करना होता है कि पूरी चीज़ों को, पूरे मैटर को टाइप करना है। आप अपने मोबाइल फ़ोन में या कंप्यूटर में टाइप कर सकते हैं। फाइल को अपने स्क्रीन पर लाइए, फिर स्क्रीन रिकॉर्डर से रिकॉर्ड कर लीजिए और रिकॉर्ड करने के बाद आप उसको एक्सप्लेन करिए। इस तरह की भी चीज़ें जो हैं आप कर सकते हैं। मेनली जी एस या करंट अफेयर, इस तरह की चीज़ों को आप ऐसे भी पी डी एफ के थ्रू पढ़ा सकते हैं। पी डी एफ में पढ़ाने से फ़ायदा पहली चीज़ ये है कि वहाँ पर अक्षर बिल्कुल साफ साफ होता है और बिल्कुल चीज़ें बिल्कुल क्लियर स्पष्ट दिखती हैं। मान लीजिए पेन से आपकी राइटिंग अच्छी ना हो या फिर उतने अच्छे तरीके से आप फोटो ना खींच पाएँ, तो पी डी एफ में जब आप लिख देंगे, खुद टाइप करके लिखेंगे तो वो बिल्कुल साफ साफ और क्लियरली दिखता है। तो आपके पास ये एक चौथा तरीका है, आप इस तरह से भी पढ़ा सकते हैं। पांचवा और सबसे बेस्ट तरीका क्या है, तो वो है बोर्ड पर आप खुद आइए और चीज़ों को पढ़ाइए। सबसे अच्छा, सबसे बेहतर और सबसे आसान एक बोर्ड अगर आप व्यवस्था कर सकते हैं तो कहीं एक बोर्ड लगाइए, White Board हो या ब्लैक बोर्ड हो, उस पर आप चीज़ों को लिखिए, अच्छे तरीके से समझाइए। यहाँ पर आप भी दिखेंगे, आपका एक्सप्रेशन भी दिखेगा, आप बच्चों से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर पाएंगे और आपका एक रिलेशन भी अच्छा बनेगा अपने ऑडियंस से, अपने स्टूडेंट से। सामने मोबाइल लगा दीजिए, आराम से माइक कनेक्ट कर लीजिए अपने मोबाइल से, और जिस तरह से मैंने ये माइक यहाँ पर लगा है, आप माइक लगाइए, आराम से पढ़ाइए और चीज़ों को रिकॉर्ड कर लीजिए, बाद में उसे एडिट करके अपलोड करिए। ये सबसे बढ़िया और बेस्ट तरीका होता है। लेकिन इसमें कुछ कमियां ये हैं कि इसमें आपके पास बोर्ड लगाने की व्यवस्था होनी चाहिए, प्रॉपर लाइटिंग होनी चाहिए जहां से आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। आपके पास सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आप सामने बोर्ड पर आकर बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आप भी दिखेंगे। बहुत सारे लोग अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये ऑप्शन सही नहीं है। तो आपको या फिर पेज पर पहले से लिखना पड़ेगा या P डी एफ बनाना पड़ेगा। ये पहले जो मैंने सभी तरीके बताएं आप उनमें से कोई एक अपना सकते हैं। और छठा तरीका क्या है कि आप, मैं यहाँ पर बैठकर आप लोगों से बातचीत कर रहा हूँ, चीज़ों को बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, आप इस तरह से भी बना सकते हैं। इसमें किसी बोर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्ट बैठिए, मोबाइल स्टार्ट करिए, जो भी चीज़ें बतानी है आप डायरेक्ट बातचीत करिए, बताइए। और अगर आप कुछ चीज़ों को चाहते हैं लिख कर बताना तो आप यहाँ साइड में, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ऐसे आप यहाँ पर लिख भी सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा सा एडिटिंग की ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। आप बैठ कर बातचीत भी करेंगे, साइड में आपको लिखना भी पड़ेगा, रिकॉर्डिंग भी करनी पड़ेगी। तो ये भी एक बेहतर तरीका है। लेकिन आप इसमें किसी स्पेशल सब्जेक्ट को डिटेल में नहीं पढ़ा सकते। जैसे मान लीजिए मैथ्स पढ़ाना है, साइंस पढ़ाना है या कोई जी एस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री कुछ भी पढ़ाना है तो आप डायरेक्टली बातचीत के माध्यम से नहीं पढ़ा सकते। उसके लिए आपको एक बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी या फिर चीज़ों को कहीं लिख कर पढ़ाना पड़ेगा। इस तरह से मान लीजिए कोई नॉर्मल इश्यू हो, कोई बातचीत हो, कोई फैक्ट हो, बहुत सारे वीडियोज़ तो आपने देखा ही होगा Youtube पर बनाते हैं लोग इस तरह से, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप स्पेशल प्योर कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकते, ऐसे ही नॉर्मली चीज़ों को ऑडियंस के थ्रू ऑडियंस तक आप पहुंचा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुल छह तरीके हैं जिसके थ्रू आप YouTube पर एजुकेशनल वीडियोज़ बना सकते हैं, अपने स्टूडेंट को, अपने छात्रों को पढ़ा सकते हैं और पैसे भी कमा सकते हैं। मेरा जो पर्सनली फेवरेट है वो ब्लैक बोर्ड या White Board पर आकर सीधे सीधे चीज़ों को पढ़ाना, बताना और अपने ऑडियंस से डायरेक्ट कांटेक्ट करना, ये सबसे बेस्ट तरीका है। लेकिन अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते हैं या नहीं, तो दूसरा बेस्ट तरीका है कि आप चीज़ों को एक पेज पर पहले से लिख लीजिए, उसका फ़ोटो खींच लीजिए और उसको अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू रिकॉर्ड करके चीज़ों को समझाइए। आपको इन छहों में से कौन सा तरीका सबसे अच्छा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। किसी भी अगर प्रोसेस में किसी भी तरीके को अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो भी कॉमेंट करिएगा, मैं उस पर एक डिटेल में अलग से वीडियो बना दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहां पर मैंने तीन वीडियोस के लिंक डाले हैं। पहला है कि आप वीडियोस को कैसे एडिट करेंगे, दूसरा है White Board या ब्लैक बोर्ड पर वीडियो कैसे बनाया जाता है, मैंने डिटेल में बनाया है, वो वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, चीज़ें बिल्कुल क्लियरली हो जाएंगी समझ आपकी। और तीसरा है कि P डी एफ के थ्रू आप कैसे पढ़ाते हैं, मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं, उस पर भी अलग से स्पेशल वीडियो है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीनों वीडियोज़ देख लेंगे, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दोस्तों मिलती रहें। Thanks for watching.